फ्रेंड्स यार instagram का जो इस बार अपडेट आया है ना, उसमें यार सभी सेटिंग्स जो है ना instagram ने अपनी चेंज कर दी है। यार यहाँ पे सेटिंग्स एंड privacy में जाने के बाद अगर आपको browser settings का option नहीं मिल रहा है ना, तो ये video आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। क्योंकि यार दोस्तों आज की इस video में ना मैं आपको बताऊंगा कि यार browser settings का option कहाँ पे आएगा। तो यार फ्रेंड्स पहले ना browser settings का जो ऑप्शन था ना वो यहीं पे आ जाता था, लेकिन यार जो instagram ने इस बार अपडेट दिया है ना, तो यार फ्रेंड्स यहाँ पे ना सभी सेटिंग्स जो है ना instagram की चेंज हो चुकी है। तो यार अगर आपको ना कोई और ऑप्शन नहीं मिल रहा हो, आप लोग ना कमेंट्स करके जरूर बताना, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। फ्रेंड्स यहाँ पे ना आपको browser settings का option कहाँ पे मिलेगा, तो आपको सिंपली यहाँ से बैक हो जाना है। एंड यार फ्रेंड्स आपको ना प्ले स्टोर से एक बार चेक कर लेना है कि आपका instagram ऐप जो है ना अपडेट है या फिर नहीं है। instagram ऐप को अपडेट करने के बाद ना आपको कॉर्नर वाली थ्री लाइन्स को यहाँ से क्लिक करना है। थ्री लाइन्स पे जाने के बाद ना फ्रेंड्स यहाँ से सेटिंग्स एंड privacy वाला ऑप्शन को यहाँ से क्लिक कर देना है। सेटिंग्स एंड privacy में जाने के बाद ना फ्रेंड्स आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की साइड आना है। एंड यार फ्रेंड्स यहाँ पे ना नीचे की तरफ एक ऑप्शन दे रखा है वेबसाइट परमिशंस, तो यार आपको सिंपली वेबसाइट परमिशन वाला ऑप्शन को यहाँ से क्लिक कर देना है। वेबसाइट एंड परमिशन में ना यहाँ पे browser settings का ऑप्शन दे रखा है, तो यार आप लोग को सिंपली यहाँ से ब्राउजर सेटिंग वाला ऑप्शन को क्लिक कर देना। browser settings पर क्लिक करने के बाद ना यहाँ पे लिखा आएगा ब्राउजिंग डेटा, तो यार आप लोग ना अपने instagram का डेटा यहाँ से क्लियर कर सकते हो। फ्रेंड्स यार जब आप यहाँ से डेटा क्लियर करोगे ना तो यार आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, आपकी आईडी ना लॉग आउट नहीं होगी। एंड यार फ्रेंड्स अगर आप यहाँ से कट करके ऐप इन्फो में स्टोरेज यूसेज में जाके यहाँ से अगर आप इसका डेटा क्लियर करते हो तो यार आपकी आईडी ना वहाँ से लॉग आउट हो जाएगी। लेकिन यार फ्रेंड्स अगर आप लोग browser settings में जाके इसका डेटा यहाँ से क्लियर करते हो ना तो यार आपकी instagram आईडी लॉग आउट नहीं होगी। एंड यार फ्रेंड्स अगर आपको instagram की कोई और सेटिंग्स नहीं मिल रही हो ना तो यार आप लोग ना कमेंट करके जरूर बताना। नहीं तो यार फ्रेंड्स ये मेरी instagram आईडी है शिवम शर्मा वन नाइन अंडरस्कोर। अगर आपकी कोई instagram से रिलेटेड प्रॉब्लम होना तो यार आप लोग इस आईडी पर आइए एंड यार मेरे को ना एक मैसेज कर देना। और यार अगर आपका मन होना तो यार फॉलो भी कर ही लेना। तो चलिए यार दोस्तों मिलते हैं अगली video में, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।